स्वागत है आप सबका आज हम लोग के साथ में हैं काफी फेमस सुपर्सीद सिख्षक फिजिक्स के परफेसर एके दूबेसर अर्बीन फिजिक्स सेंटर के नाम से सर आज से लगभग 30 वर से ज्यादा समय से कलास चला रहे हैं तो सर का स्वागत कीजी आप लोग स्वागत है चैनल के जितने जान भी कि मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कि वह इस देख रहा है तो देखिए एम्टेक के बाद कर रहा था लेकिन मेरे धिमाँ में जो है एक जून की स्टार्ट करने का यो दौर भी था ऊस दौर में जो है इस्टूरेंट्स अपना ख़ोल रहा थे तो मेरी इस उचिछ वई इडिया की मेंrire इंटिया कहे बड़ी ba में रह करके अपने जीला के लोगों की सेवा की जाए और इसलिए मैं यहां के मतिहारी में अपना स्टार्ट गिया कोचिंग का स्टार्टिंग जो था एक रूम में एक विद्यार्थी से स्टूडेंट पढ़ रहा थे उसमें से पहला स्टूडेंट 24 में जो सेलेक्ट हुए पहले पी आईटी सिंद्री में उनका एडमिशन होगा भी आईटी सिंद्री अभी यारखंड में चला गया है और वह एक बहुत फेमस था वहां से जो है उनका नाम है बच्चा परसाद में मेरे पोचिंग के पहले स्टूडेंट जब तक मैं उनके ब बीच में आईएटी बेच्चू से वो एम्टेक भी किये और आईएएम से अपना जो है मैनेजमेंट किये और आज भायस प्रिसिडेंट तक पहुच गया है इसी तरह से कोचिंग का स्टार्ट हो गया और चुकि एक ही साल के बाद सफलता मिली तो फिर मेरा मन इसमें लगत कोचिंट आएएटे गया और एचोटेसे सहर मौतिहारी जह से सवह से एक साल में दस ज्ञादा स्टूडेट उस जमाने कई आईएएटी बेच जब में छ्थोई आईएएटी हुए करते थे मां तब स्टूडेट्स का स्टैंड बहुत बेहतर हुए करते था मेर नाम की च मैंने जो 12 जी सल किया उसी साथ रंजीत नाम के स्टूडेंट जो है उनका एडमिशन आई-आई-आई-टी मुंबाई आज हो गया है इसकाम को परते चला गया और ये करम चल रहा है आज भी मैं कर रहा हूं और इसकाम में मेरा पैसन था बच्चों को पुढ़ाना इसलिए नौकरी योगर हमको रास नहीं आई और इस धंदा में यहां मुतिहारी जैसे सहर में आपार सफलता भी मिली और इस तरह से यह कोचिंग आज भी चल रहा है आज भी मैं आप लोग के सामने बच्चे मतलब की आपने हैं तेन्त पास करके त या दिल्ली का तो सहर के जो अच्छे स्टूएंट्स हुआ करते थे बाहर जाना सुरुकिये अब रहें लोकल के जो है जो गाउं साइट के स्टूएंट्स हैं और कुछ मुतिहारी के जो स्टूएंट्स हैं मुतिहारी में आना सुरुकिये ऐसे घर के बची आये जिनको यह पटा नहीं को इस बात को उन्तर नहीं है कि IIT and ITI क्या क्या पता नहीं है िसके नहीं जानता है कि बीटे क्या होता है उनको पता नहीं है तो ऐसे ऐसे बच्चे को पढ़ाना होता है आप लोग को जान कर गया अश्चार हो गाए कि एक बार मेरा पास एक स्टूडेंट आया और किसी टीचर के आप पढ़ रहा था तो पूछे कि तुम कहां पढ़ रहा हूँ अथा अब नाम बताया तो पूछे कि ऐसा क्या है कि जो तो बोला कि सर वो जो है न वो आयाइटी किया हुए है मेडिकल किये हुए है अब मेरा दिमाग ठाण किया है भई आयाइटी और मेडिकल दोनों किया हुए है टीचर किये हुए है तो फिर मेरा दिमाग ठाण किया कि ओ ऐसा है तो तुम कैसे जाना ये बात है तो बोला कि सर वह दिए तो ऐसे स्टूडेंट्स चले आते हैं जिनको यह नहीं पता है कि जो आई-ाइटी करता है वो मेडिकल नहीं करता है पढ़ाने वादा जो टीचर वो बोर्ड पर अपना परशार में लिख दिया अपने बोर्ड पे कि यह यहां कोचिंग होती है आई-ाइटी के सबसे बड़ी बात है कि यहां जो स्टूडेंट्स आते हैं उन स्टूडेंट्स को टीचर से इंटरेक्ट करने का मौका मिलते हैं और वो जानते हैं कि हम इस टीचर कि हाँ पढ़ने जा रहे हैं लेकिन बाहर जब बच्चे जाते हैं तो उनके नहीं मालों कि उनको पढ़ाए हम लोग जो हैं पढ़ाते हुए आ रहा है और स्टुडेंट्स आच्छे करते रहा है ये सिगी बात है छोटा-सा सहर से का ड़ीब का बच्चा तो हम अभी में घर का खिचड़ी खा करके और इंजिरिंग में चला जाता है मेडिकल में चला जाता है यह हम लोग बहुत संतोस कर लोगे पूच्ह क्या उन लोग के लिए किया जो कि बाहर नहीं जा इस फीजुर्वन उन्हें तो कोई बाद नहीं है जो नहीं कि यह आ से लोग इहें से क्वालिफाइग करते हैं तो हम लोगे ज़्या Willi सवल है कि हमें किसी स्वाहरें बहुं सारा coaching लेन के बहुं सारा coaching रहता है तो बच्चे बहु अगा आते हैं पढ़िने निए ठीशक प्ढ़िन करना है किसफ्छा की भरगार से किसी के पास पहुं असको के साख करना है तो वहां है जाम किस dhv को अब लोग अपना प्रचार प्रसार लिखे गई तो स्टुडेंट को पहलत यह जानना चाहिए कि भाई जिसके आपा समझा रहा है उनका educational qualification क्या है यह बहुत मैटर करता है दूसरा है टीचर का उन्वर्ग टीचर का उन्वर्ग सब जज़ करें कि भाई टीचर पढ़ा रहा है तो कितना एक्सपेरियंस्ट है यह के बात और दूसरी बात यह है कि उनका टीचर का एक ट्रैक रेकॉर्ड है अच्छा कराने का बच्छों को पढ़ाने का तो वह टीचर मेरे ख्याल से बढ़िया होगा ठीक है चुकि आदमी कितना भी बहुत बंढ़िया हो सकता है लेकिन अस्टूडेंट को समझंहा maior बहुत बढ़ी बात इस च्टूडेंट को समझ को समझ। तो अगर बच्चा कोई चाहता IIT करने के लिए चोटा सा उसके बताई तरीका क्या करें स्टार्टिंग से क्या करें बहुत लो तो बहुत जागरुक हैं उनका बच्चा 910 से ही फाउंडेशन को से स्टार्ट करते रहा है और अपना पढ़ाई सुरू करता है 910 से उसको मालू है कि IIT क्या है मेडिकल क्या है यह सब उसके मालू है और उसके बार जब वह आता है तो देखिए बहुत ऐसे गारज अब कोई अगर ऐसी गल्ती करें कोई अगर कारियन यह सुचता है कि मेरा बच्चा एगर आवी बार हुई में जाएगा पहले बोड़ी या मिशन पास कर लेगा और उसके बाद एक साल में IIT का तयारी कर लेगा तो उसके बस की बात नहीं है अगर आवी बार हुई में भी अगर वो शुरू कर रहा है तो उसकी माना वो लेट सुरू कर रहा है उसके पहले सुरू करना चाहिए और उसके बस की बात नहीं है IIT माना ऐसी चीज़ नहीं है कि उसमें जो लोग जो है एक रही बार हुई के पॉर्स पढ़े माइस्टर बोड लेबल के पढ़ा थे आज कि बार हो ही के कुर्स पढ़ना है कमटी से अलेवें ट्वेल से दोनों की जरूँत है तो ट्वेल्स के कुर्ष पढ़ना है 12 में भी ऐसा इजामिस्टर हो गया है जैसे 30 मार्स में प्रेक्टिकल में उजवली 25 पर ही मार्स आए गा और मैंनि जा कि 70 अब्यक्टिव में करना अब्जेक्टिव क्या तो वह 35 में 35 अब्जेक्टिव कर देगा तो उसके बाद जो है टू मार्स वाले कोश्चन होते हैं तो उसमें से अगर वुचा है तो आसानी से मार्स आ जाएगे लेकिंश मर्स से और कुछ पर नहीं पाएंगे अगर उसका टार्जेट ऐधी जैसे पंपूर्टिशन है जी जैसे कंपेशन तो उसमें बहुत बच्चे हुद बच्च लगे बागे में उनके साथ हुआंगा कंपूरिशन और हम लोग मोतिहारी या किसी जो तो उनका कॉंप्टिशन इन लोग से नहीं है, उनका कॉंप्टिशन तो जो बड़े-बड़े सा स्थान में बढ़ तरकी लोप रहे हैं, उनके साथ है, तो उनकी तैयारी भी जवर्जस होनी से लिए, और एगर आही बारोही में बच्चे कर रहे हैं, तो यह ना बूझे कि ह मालेज़े 12 करने के बाद 2-3 साथ तक देते रहा हैं, मुबाइल के उज़ बच्चे कर रहे हैं, कैसे बच्चे कैसे उज़ करें उसका, मुबाइल का उज़ से तो मान के चलिए कि 90% स्टूडेंट्स जो हैं, डिस्ट्रेक्ट्ट्ट्ट्ट हैं, 10% होंगे जो उसका फायद सुरू करता है, तो उसको दिकत होती है, वो जो देखना चाहता है, वो नहीं देखता है, दूसरा चीज़ देखते करके, सौर्स देख देख करके, और वो अपना दिमाग ठाका लेता है, मन्ने वो पुछ कर नहीं पा रहा है, हाल तो यह होगिया कि बच्चा रात में, एक सो अगुना मुझी है कि उसको घाटा, इसलिए बुरी बनावे, या अगर यूज करता है बाई दिमाट तो जदवत भर का यूज करें, और पढ़ाई पे फ्रोकस करें, किताब पढ़ने से उसकी बुद्धी बढ़ेगी, किताब जब अपने से पोस्चन पढ़ेगा, और उसका अनालिसिस करेगा, तब उसको पता चलेगा, कि उसको प्रोब्लम तो समझे, या कुछ टीचर करेंगे कि नहीं, मेरे पढ़ाद देने से ही, यह तो यह तो घरत बात बात नहीं है, आप किताब पढ़िए, किताब पढ़िएगा तो आप बहु सार बात सिखिएगा, क्योंकि टीचर जब बोलते रहते हैं, पूरी बात भी बोल दे, ता आप पूरा बात आपके दिमाये कच करेंगे, जरूरी नहीं, उसका नहीं कुछ नहीं से छूटे गाई, तक यह तो आपकी बात पढ़िए, आपका बढ़िए आपका बुग आपका बुक आपको आपको साइंस पढ़ेगा, यह पढ़ेगा, तो नंबर के बेस पर बच्चे का करियर करना, कहा तक सही है? मार्स तो ऐसे ही है मार्स के पूंतिकर की ज़ज नहीं है तो ऐसे में पर 10 अरह के जहां सवाल में में मिनमम में बहुत ज्ञादा मार्स आसका सवाल है कि बच्चा परहाई को इसकी कि इसके देखरेक में पढ़ाय कि उसका डिफ्थ गया मार्स थोड़ा कॉम भी आएगा आउसके अंदर डेफ्ट है तो आगे निकमन जाएगा और मार्स लेकर के मालीजेगी आर्ट पेपर है उसमें भी मार्स हो लाता है बहुत तरक्की बात है तो वो सही जज्जमेंट नहीं और वैसे भी 10th level की syllabus में 11 12th की syllabus में मनें वाइट इड़ा के लिए ऊस्टेट नगे उसके लिए कुछ है तो तो कभी देखता ही है जैसे मनें यह क्लास करके गया और क्लास करके गया जू टीचर पढ़ाएं उसको देखा गलड़िए तो ठीचर पूछेंगे तो उसको नहीं आएगी बाद समझेगे तो देखिए पढ़ाई उन्हीं लोग के लिए हैं जो पॉछने के लिए इशुक हैं जो पढ़ाई के परदी फुल फुकस्ट है वो लोग अच्छा करेगा और जो लोग ऐसे ही मालीजे समय नहीं देता है सेल्फ पर स्टेटी नहीं करता है वो समझता है कि टीचर से एक बार सून लिए तो हमारा सव काम होगे नहीं हो अरा सब्सक्राइटी मालीजे की आपका कलास चुड़ता है फिर उनके बस की बात नहीं वो नहीं कभरब कर पाते हैं जो इंडिया से बाहर हैं मनें काम कर रहे है इंडिया में काम करें पर दिखिए पहले बोले थे कि बच्चा पुरसाद मेरे कोचिंग के पहले स्टूडेंट है वो जो क्वालिफाई किये उसके बाद रंजीच कुमार है युएसे में है मॉर्गन एने स्टेनली में काम करते हैं न्यू जर्सी में रहते हैं फिर आपका बीजय कुमार है ये जो है साउस अफिरिका में रहते हैं ये पिये सीजी किया है और उसके बाद से आइई-आए-एम लख्णोंसे आपका जो है म बीजय की अद उसके बाद बाहर चले गए राधियर लोग से हमको ज़्यादा मुलाकात होते रहे हैं यो कि इंजिनियर तो बहुत दूर दूर चले गए और जो डॉक्टर है वो लोकल में अपना प्राक्टिस से स्टार्ट किया तुन लोगों से संपर्क बना हुआ है इसमें जो है मैंने धेर सारे जो मोतिहारी में आज के डेट में कारजरत हैं उनमें से बहुत लोग है जैसे एक कार्डियोलोजिस् जिनके नाम डाक्टर एक ढ़ते हैं और उसके बाद से रहा हैं तुमीथ मूतिहारी में रहाते हैं था के हैं डेक्टर सुमीत मुतिहारी के हैं बेतियां अस्पताल में डेक्टर नंदलाल मुतिहारी के हैं जो आपको अभी बनारश्थी में रहते हैं डेक्टर अजीत मुतिहारी में रहते हैं यह कुछ लोग है अब तो सब का नाम हम अभी नहीं आपको बता पाएंगे वीडियो करते हैं और मैं अपनी अगर सफलता काउंट करूं तो इन लोग को देख करके लगता है कि हम इस शोटे से सहर में रह करके भी बहुत कुछ किया दिया लोग को सर से आप कमेंट पर बताईएगा कि क्या कि आपको मतलब अच्छा लगा तो अच्छे नहीं था इना आपके लिए कौन उपयोगी है और फिर अपना राय देचेएगा और आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद थेंके आप सब लोग को बहुत-धन्यवाद